वल्दवानी सस्वक की बड़ी कबर जा सरकार के किलाफ कॉंग्रेस की लालतेन यात्रा आसे शुरू होने जा रहे तो दोपहर बारा बजे बुदुपार से इस यात्रा की शिरुवात की जाएगी रामलीला मैदान में जनसभा में तब्दील होगी पद्यात्रा तो हजारों की संक्या में कॉंग्रेस के कारेकर्टा इस पर यात्रा में शामिल होंगे हरीश रावत प्रितम सिंग समेथ कॉंग्रेस के दिगज भी इस पर यात्रा में मौझूद रहेंगे तो रावत सरकार के तीन साल के विकास को शहर में खोजेंगे कॉंग्रेसी कबर हल्दवारी से आपको दे रहे जहाँ सरकार के खिलाफ कॉंग्रस की लाल्टेन यात्रा आज से शुरू होने जा रहे जिसका वक्त बारा बज़े रखा गया है तो बारा बज़े बुद्ध पार्क से कॉंग्रस की लाल्टेन यात्रा शुरू होगी और इस यात्रा के जर ये कॉंग्रिस खोश्टी नजर आएगी तो हल्दवानिस से ये पड़ी खबर आपको दे रहे रामलीला मैदान में जन सभा में तब्दील होगी पद्यात्रा और इस लालतिन यात्रा कुले कर पूरी तैयारी और मारा जाराय की जन सहलाब इस पद्यात्रा में उमर्द सकता ह तो हजारों की संख्या में कॉंग्रिस कारेकर्टा भी शामल होंगे ना सिर्फ कारेकर्टा बलकि कॉंग्रिस के दिगज नेता भी इस यात्रा में मौझूद रहेंगे तो हारी श्रावत प्रितम सिंग समेट कॉंग्रिस के दिगज पद्यात्रा में होंगे शामल तो राव तो बारा बजे इलालटेन यात्रा बुद्पार्क से शुरू होगी जिसमें हजारों की संख्या में कॉंग्रिस के कारेकरता शामिल होंगे दिगज भी इस यात्रा में मौजूदगी अपनी दर्च करेंगे आपको बता दे के त्रविंदर सरकार के तीन साल पूरा हो चुके ह और लगातार कॉंग्रिस हर मुद्दे पर सरकार को घेरती हुई और इसी के तहट अब ये लालटेन यात्रा की शिर्वात कॉंग्रिस की तरह से संबा दाता दीपक पांडे हमारे साथ जुड़ गए हैं दीपक सरकार के खिलाफ कॉंग्रेस की लालतेन यात्रा आज से शुरू होने जा रही है ताजा बेट किस तरह की तैयारी यात्रा को लेकर देखिए लगातार कॉंग्रेस जो है आब सरकार पर हमलावर हो रही है जैसे ही सरकार के तीन साल पूरे हुए हैं तो आब कॉंग्रेस को ये सरकार को घेरने का मौका मिल गया है लिहाजा इसकी सुरूआद कुमाओं के प्रवेश द्वार हल्दवानी से आज होगी जहां हजारों की संख्या में कॉंग्रेसी जो है लाल्टेन यात्रा निकालेंगे और कॉंग्रेस का ये कहना है कि तीन सालों में विकास की एक इड भी भाजपा द्वारा नहीं लगाई गई है याजा अब उनको दिन की दोपरी में लाल्टेन लेकर त्रिवेंद सरकार के जो विकास कारी है उनको ढूड़ना पड़ेगा ये एक सांकेतिक विरोध का तरीका है लेकिन इस पद यात्रा के माध्यम से पूरी कॉंग्रेस एक चुट नजर आएगी ऐसा पहली बार होगा जब लंबे समय के अंतराल के बाद जब प्रदिश प्रभारी अनुरा नारायन सिंग के नित्रत तुमें दिनेश ये एक चुटता कितनी दिखाई देती है यात्रा में यह देखना होगा लेकिन आज से जिस तरह से इस यात्रा की शरबात होने जा रही है दिनेश तो कौन-कौन से दिगज नेता इस यात्रा में दिखाई देंगे कॉंग्रेस की तरफ से जी देखिए लगबाग कॉंग्रेस के सभी नेता इस कारिकरम में सिर्कत करेंगे क्योंकि देर रात ही सारे नेता हल्दवानी पहुंच चुके हैं अगर बात की जाए तो प्रदेश अद्यत्स प्रितम सिंग कल देर साम ही पहुंच चुके थे इसके सांसांद उनकी पूरी नई PCC जिसके हाली में घुटना हुई है वो सभी कारिकरता कुमाओ चेत्र के सभी बिधायक पूरो बिधायक और बरतमार बिधायक के साथार पूरो मुख्यमंत्री हरीश रावत और प्रदेश प्रभारी अनुगरा नारायन सिंग भी यहाँ पहुंच चुके हैं अब टक कॉंग्रेश के समाम कारे करमों में घुटबाची दिखती थी कि ख़ी कारे करम घूजरा और भी तो यह पहला मुखा है जब और दोज्या चींग आगाज करेश घारने जा रही है कॉंग्रेस ने जो बरतमान सरकार के तीन साल के कारेकारों कारेकार में जन विलोजी नीतियों का चिठा है उसको भी जारी किया है और जन जन तक जो इनके कारेकरता है उनको जो कॉंग्रेस के कारेकार, भाजपा के कारेकार में जन विलोजी नीतिया है बिल्कुल दिनेश सियात्रा को लेकर आप नजर बनाए रखे फिलहार शुक्रिया जुड़ने के लिए